साथियों, नमस्कार अदाब साथियाकाल साथियों मैं दोबारा आपसे मिलने आपके YouTube चेनल अंगत प्रसाल महोर्यारपए की लिव्या फिर मैं हाजिर हूं और साथियों मैं आप सभी को स्वागत करता हूं मैंने कहांत सुनी के कहानी सुना था कि यदि कोई भी चुहा अपने लिए सिर्फ एक बिल बना के रखेगा, तो उसकी जान कभी भी जा सकती है, एक बिल यानि अपने जान को दावत देना, साथियों वो चुहा रोज अंदर से बाहर आता है, बाहर से अंदर जाता है, और अपनी दिन चर्या को अराम से जीरहा हो होता है, उसको और बिल बनाने की कोई आब सकता ने पड़तीन, लेकिन साथियों जिस दूसके ओपर हमला हो जाता है, जिस दिन कोई शिकारी कुण्टा उसके बिल पर हमला कर देता है तो उसके बाद उसको भागने को कोई रास्ता नहीं मिलता और अंत में प्राड़ को आह लोग भी अपनी भागम भाग वाली जिन्दगी में कहीं हम लोग भी अपने जो बतमान काम से मेरे को इनकम आ रही है उसमें कमाने में इतना ब्यस्त हो जाते हैं कि यह बात भुली जाते हैं कि कभी हमारे साथ भी कोई घड़ना घड़ सकती है साथियों कभी-कभी यदि इस वाइरस इस तरीके की महा मारी यदि हमारे जिन्दगी में आती रही तो आने के बाद पता चलता है कि हमारे जिस रास्ते से इंकम आ रही थी अब वो इंकम का जरिया बंद हो गया और पता चलता है कि घर से खाली हाथ गये थे महानगर कमाने के लिए और खाली हाथ वापिस किसी तरीके से आते हैं और समय इतना गवा चुके होते हैं और हाथ में कुछ नहीं लगता तो साथियों हमें भी जिन्दगी में आगे बढ़ने के लिए अपने एक रास्ते के साथ साथ एक दो और रास्तों का चुनाव करना बहुत ही जरूरी हो जाता है यदि जीवन को बचाना चाहते हैं तो तो साथियों ऐसे ही मैं एक अलग रास्ते की बात करना चाहता हूं एक अलग रास्ते के बारे में बताना चाहता हूं जो आपके जीवन अस्तर को उचा उठा दे आरसीम business यानि right concept marketing बजार करने का सही तरीका और साथियों इसके लिए कोई हम नया काम नहीं करते हैं पहले भी कपड़ा पांते हैं और आप भी पांते हैं पहले भी नमख तेर मिल्च मसाले खाते हैं आप भी खाते हैं और इस concept प्येंदे हम चलने का प्रयास करते हैं तो साथ नाम, समान, पैसा, इजद, सोहरत, ऐसे लाख वाइरस आ जाएं, फिर भी हमारे इंकम पे प्रभाव नहीं पड़ सकता, क्यों? क्योंकि साथियों आप लोगों ने देखा कि दुनिया जब लाग डाउन हुई, जहादे रुख गई, ट्रेने रुख गई, बसे रुख गई, कलके से लोगोंका कारोबार रुख गया, फ्यटरियां रुख गई, बहुत सारे काम प्रभावलत हो गए, लोगोंको नौकरियों से निकाला गया, लोग माहनगरों को छोड़ करके गाओं में भागे, लेका जब आप लोगों ने गौर किया होगा, तो एक काम कंभी नहीं खाने का खाने का काम कभी नहीं रुका खाना जब हम खाते हैं तो उसमें नमक होता है खाना जब खाते हैं तो उसमें मसाले होते हैं खाना जब खाते हैं तो उसमें तेल होता है तमाम घरोलुई चीजें हमें चाहिए ही चाहिए तन ढखने के लिए कपड़े चाहिए ही चाहि लेकिन ये सारी चीजे बंद नहीं हो सकती और ये जब बंद नहीं हो सकती तो उसके बाद भी आप अपने लिए साथ ताले मार के सोच जाएगा तो भी इंकम माना बंद नहीं होगा, क्योंकि आपने अपना नेटोर खड़ा कर दिया है, लोगों का बिस्तार कर दिया है, कई रास्ते बना दिया है, और उसके बाद क्या होगा, कि आप चाहे किसी भी हालात में क्यों ना चले जाएं, इंकम का जरिया आता रहेगा, तो साथियों मैं यही कहूंगा, जीवल आपक है, परिवार आपका है, बचना और बचाना आपको है, तो आप अपने काम के साथ साथ एक ऐसे रास्ते का सुनाव करें, जहां पर आगे बढ़ने की अपार समावना है, अपने लिए एक दो इक्ष्ट्रा बिल तयार करें, जिससे अपना जीवन बच जाए, जिस तरीके के महा मारी हमारे बीच में कभी-कभी आती रहती है, ऐसे महारे मारी आने के बार भी हमारे इंकम पे कोई प्रभाना पड़े, तो साथियों ऐसा यह आप चाहते हैं, इंकम का इक्ष्टा जरिया बनाना चाहते हैं, तो आरस्यम परिवार आपका स्वाकत करता है, इसमें कोई नेया काम नहीं, दुकान से खरदना आपकी मजबूरी है, लेकिन साथियों आरस्यम से दिखरदारी करते हैं, तो मजबूरी तो पूरी होगी ही होगी, साथ में आगे बढ़ने का एक सुनरा मौका, एक सांदार प्लेट फार्म, एक सांदार कम्याबी का नया रास्ता, एक सुरच्छा कवज का एक नया बील, ये सारी चीज़े अपने लिए आप तयार कर रहे होते हैं, और साथियों उसके बाद जिनकी में इंज्वाय करेंगे, मज़े लेंगे, और मिल करके हम लोग इस करवा को आगे बढ़ाएंगे, फिर हम आपसे दुबारा मिलेंगे, थैंक क्यों जयार सिया